हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि डियर फ्रेंड्स, आप लोग जान गए होंगे कि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB bharti 2020 के बारे में। दोस्तों को पता है इसके फॉर्म डल रहे हैं, ऑलरेडी आप लोगों ने डाल भी दिए होंगे, लेकिन बहुत से कमेंट्स मेरे को देखने को मिले, सर इसमें जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लग रहा है आखिरकार उसका क्या रॉन्ग या क्या राइट फॉर्मेट होगा वो बताइए, क्योंकि हमने डाल दिया बट संशय है कहीं रिजेक्ट ना हो जाए। तो दोस्तों आप इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें, आपको मैं फॉर्मेट बताने वाला हूं। और एक कैंडिडेट ने बनवा के मेरे पास सेंड किया है उसका सर्टिफिकेट, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। बाकायदा ऑफिसर से बात हुई है, वही सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं जो कि उसने करवाई है और जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और जो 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 कैंडिडेट डिमांड कर रहे हैं सर हमको आप ग्रुप में ऐड कर दीजिए, तो दोस्तों अभी मैंने कोई ग्रुप क्रिएट नहीं किया है, बट आप लोग के लिए मैं यहाँ पर फेसबुक पेज के लिंक दे दूंगा जो कि आप फॉलो कर लेना, वहाँ पे हर एक चीज़ हम बताते रहते हैं। ओके, तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आगे, और वीडियो पसंद आ रही हो तो इसको लाइक अवश्य कर देना। चलिए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं आखिरकार कैसा होना चाहिए आपका अनुभव प्रमाण पत्र जो कि रिजेक्ट ना हो, और क्या गलतियां आप कर देते हैं जिसकी वजह से आपका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो रिजेक्ट होने के चांस बन जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अगली स्लाइड में, जहां पे मैं आपको दिखा रहा हूं क्या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। और दोस्तों किस चीज़ के लिए, तो दोस्तों आपको बता दें आप किसी भी चीज़ के लिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं उसका सेम यही फॉर्मेट होगा, चाहे फिर आपका पियोन का हो या फिर आपका दोस्तों कुक का हो, पेंटर का हो, अदरवाइज ड्राइवर, जो कुछ भी एनी how कोई भी आपका हो सकता है दोस्तों, बट उसका फॉर्मेट आप यही रखना। हालांकि यहाँ पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये स्वीपर का है जो कि कैंडिडेट ने हमको सेंड किया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर उस प्रिंसिपल का या फिर आप जहाँ से बनवा रहे हैं, यदि आप स्कूल से बनवा रहे हैं तो प्रिंसिपल का यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर होगा, या फिर आप किसी होटल से बनवा रहे हैं तो यहाँ पे मैनेजर का, वहाँ पे जो मुख्य है उसका यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर होगा। Then इसके बाद दोस्तों यदि आप स्कूल से हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कूल मेंशन किया गया है। यदि आप होटल से हैं तो होटल मेंशन होगा, कॉलेज से हैं तो कॉलेज का नाम है यहाँ पर आप कैपिटल लेटर्स में डालेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको डालना है क्या वहाँ का ऑफिस एड्रेस, मतलब दोस्तों जहाँ से आप बनवा रहे हैं वहाँ का एड्रेस डालना है उस ऑफिस का वहाँ का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई ने साफ साफ मेंशन करवाया हुआ है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। चूँकि भाई ने कुछ चीज़ों की इजाज़त नहीं दी है इसलिए मैंने हाइड कर दिया है।
अब दोस्तों आप थोड़े और नीचे आएंगे तो एक लाइन में आपको यहाँ पर एड्रेस फिलअप करवाना है, जैसे कि उनका गांव या फिर उसका पोस्ट, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, जिस सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर ले लेना है वहाँ का, या फिर मोबाइल नंबर हो, जो कुछ भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं यदि फ़ोन नंबर नहीं है तो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डालना है क्या, ईमेल एड्रेस। जैसे कि यहाँ पर ईमेल एड्रेस मेंशन किया है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों ईमेल एड्रेस के बाद आपको ले लेना है क्या, वेबसाइट। उनकी एक वेबसाइट होनी चाहिए और होगी भी, क्योंकि दोस्तों यदि आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं तो ऐसी जगह से बनवाएं जहां पर उनका रेफरेंस नंबर हो, रजिस्ट्रेशन नंबर हो, वेबसाइट हो, ईमेल आईडी हो, फ़ोन नंबर हो इत्यादि। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, कंपलसरी हैं। और जैसे ही आप थोड़े और नीचे आएंगे फ्रेंड्स तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर रेफरेंस नंबर दिया गया है और दोस्तों इसके बाद दिया है क्या, आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। ये सारी चीज़ें यदि आपका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसमें मेंशन है तो कोई भी आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बिल्कुल रिजेक्ट नहीं कर सकता। इसके साथ साथ प्रिंसिपल के साइन और उनका जो सील होता है वो होना अनिवार्य है यदि आप स्कूल से बनवा रहे हैं। और मैं आगे बताने वाला हूं कि आखिरकार और कैसा फॉर्मेट रहता है। दोस्तों आप देख सकते हैं, आपने इतना यहाँ पे देखा, सेम आपको यही फॉर्मेट रखना है। आप जब भी आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवाएं या फिर आपने लगाया है तो ये सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। अब वेबसाइट किस लिए, चूँकि दोस्तों यदि आपका एक्सपीरियंस यहाँ पर वो देखने लगे तो शायद आपकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, फेक है या फिर ओरिजिनल है। तो दोस्तों आपकी वेबसाइट जैसे ही शो होगी तो सारी चीज़ें देखेंगे। आपका ईमेल एड्रेस इसलिए चूँकि ईमेल वो कर सकते हैं आपके प्रिंसिपल को, आपके मैनेजर को कि सच में इस लड़के ने आपके यहाँ पे वर्क किया है या फिर ये यूं ही फेक बना के ले आया। कॉन्टैक्ट नंबर इसलिए ताकि वो कॉल से भी बात कर सकें। हर एक चीज़ यहाँ पे ओरिजिनल होनी चाहिए, किसी भी प्रकार का फेक नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ आप सेलेक्ट होने के बाद भी रिजेक्ट हो जाएंगे। मेरे पास एक नहीं बहुत से कैंडिडेट के ऐसे एग्जाम्पल हैं जो कि लास्ट फेज में जाके एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की वजह से घर लौट आए, सब कुछ निकलने के बाद। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स जिस डेट में आप इशू करवा रहे हैं तो आपको उस टाइम की डेट डाल देनी है इस कॉर्नर पे। लेकिन ध्यान रखना, जब भी आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस वैकेंसी की पहली वाली डेट का आपके यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का डेट रखना है, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम जा सकती है। यदि ऐसा हो कि आपकी वैकेंसी एक तारीख से डल रही है और आप, आप किस डेट में इशू करवा रहे हैं, आप करवा रहे हैं दस या बारह, तो ऐसा नहीं चलेगा। आपका जब से फॉर्म डालना स्टार्ट हुआ है उसकी पहली वाली डेट में आपको कभी भी किसी भी वैकेंसी के लिए आपको सर्टिफिकेट इसी प्रकार से बनवाना है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं आगे उसी सर्टिफिकेट में थोड़े नीचे, जैसे कि अभी मैंने फोर्टी के ऊपर वाला पेग के ऊपर वाला व्यू आपको दिखाया, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ पेग के नीचे वाला व्यू। ओके, तो दोस्तों जैसे आप नीचे देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा क्या अनुभव प्रमाण पत्र, ये आपको डाल देना है मेन हेडिंग। इसके साथ साथ आपको यहाँ से स्टार्ट करना है क्या प्रमाणित किया जाता है कि अब कौन सा कैंडिडेट है उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि कैंडिडेट का यहाँ पे नाम नाम था लेकिन परमिशन नहीं दी तो मैं आपको बता नहीं रहा हूँ। यहाँ पर पुत्र श्री उनके पिताजी का नाम, यहाँ पर ग्राम कौन सा गांव है, यहाँ पर पोस्ट कौन सी पोस्ट है, यहाँ पर तहसील कौन सी तहसील है और यहाँ पर ज़िला कौन से ज़िला है और ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, यहाँ पर उनका पिन कोड आ जाएगा। ओके, आप क्या करना है, नए हमारे स्कूल या फिर आपका जो भी स्कूल हो आपको वो डाल देना है। ओके, यहाँ पर लक्ष्मी, यहाँ पर school Lakshmi Agarwal high school Gongawali में दिनांक, फिर आपने किस डेट से स्टार्ट किया है और कब तक किया है आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेनी है वो डेट, ताकि आपके हिसाब से सूटेबल हो। यदि आपका सर्टिफिकेट दो साल का है तो आप दो साल की डालें, एक साल का है तो एक साल की डालें। जैसी आपकी वैकेंसी है, जैसा लग रहा है उस हिसाब से आप फिक्स कर लीजिएगा डेट और यहाँ पे डाल दीजिए। चाहे फिर वो होटल हो, रेस्टोरेंट हो, कॉलेज हो, स्कूल हो, कहीं पे भी आप बनवा रहे हैं आपको यहाँ पर उसका मेंशन करना ज़रूरी है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट ने आठ एक दो हज़ार अठारह से बीस आठ दो हज़ार बीस तक यहाँ पे वर्क किया है। किस पर? स्वीपर के पद पर, सफाई कर्मचारी के पद पर काम किया है। इनका कार्य और कौशल और व्यवहार उत्तम रहा है। हम इनके भविष्य की उज्जवल कामना करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। अब जैसे ही फ्रेंड्स आप थोड़े और नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा क्या, यहाँ पर प्रिंसिपल के साइन और उनका मुहर। तो डियर फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ साइन भी मेंशन किए गए हैं प्रिंसिपल के और यहाँ पर मुहर भी लगाई गई है किसकी, प्रिंसिपल की। आप दोस्तों यह जो सर्टिफिकेट मैंने आपको बताया, यदि आपका ये फॉर्मेट है और जानकारी यदि आपकी ओरिजिनल है तो फिर आप बिल्कुल संतुष्ट हो जाइए। Don't worry, आपका सर्टिफिकेट अभी क्या कभी भी आने वाले भविष्य में फेल नहीं होने वाला। चूँकि यहाँ पर जो जो चीज़ें मेंशन की गई हैं सारी की सारी ऑनलाइन चढ़ी हुई हैं। यदि वो वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जहाँ पर प्रिंसिपल हर एक कैंडिडेट का वहाँ पर उनको बायोडाटा देखने को मिल जाएगा। प्रिंसिपल के अलावा स्कूल के छात्र वगैरह वेबसाइट पर हर एक चीज़ें मेंशन की गई हैं। और दोस्तों यदि वो मेल करना चाहे तो प्रिंसिपल को मेल भी कर सकते हैं। यदि वो क्या कांटेक्ट करना चाहे तो कांटेक्ट भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन देखना चाहे तो रजिस्ट्रेशन भी देख सकते हैं और रेफरेंस नंबर देखना चाहे तो रेफरेंस नंबर भी वो देख सकते हैं। और सील और मुहर यहाँ पर मतलब कि उनकी सील और सिग्नेचर यहाँ पर ऑलरेडी पहले से है।
और साथ ही में डियर फ्रेंड्स आप लोग को एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपकी जो फ़ोटो हो अभी हाल ही की हो, यदि आप लगा सके तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लगाई है तो भी कोई बात नहीं, बट फिर भी यदि आप लगा सकें तो और भी अच्छा होगा। और उसके ऊपर अपने जो प्रिंसिपल है उनकी सील लगवा लेना ताकि हाँ प्रूफ हो सके आप आप ही हैं। ओके, तो दोस्तों यही सब था जो कि मैंने आपको बता दिया है। यदि आपका इस टाइप का सर्टिफिकेट है तो आप भूल जाइए कि आपका सर्टिफिकेट आपको प्रॉब्लम देगा आगे चलकर, क्योंकि यहाँ पर हर एक चीज़ मेंशन है जो कि मैंने बताया है। और यदि हो सके तो आप एक हलफनामा बनवा लेना, जिसको एफिडेविट बोलते हैं, कहाँ से, कोर्ट से, नियर बाय आपके आसपास जो भी कोर्ट हो वहाँ पे हलफनामा इसी चीज़ का कि मैंने यहाँ पे काम किया है, मैंने इतने से इतनी तारीख तक यहाँ पे काम किया है, मेरा नाम जे है और आप इसका एड्रेस, ताकि वहाँ से भी आपको एक हलफनामा मिल जाएगा। तो आपको वहाँ पे पूछने लगे सही है कि गलत है, तो हलफनामा आपके साथ रहेगा, एफिडेविट, तो कोई प्रॉब्लम नहीं जाने वाली। ओके दोस्तों, यही सारी चीज़ें थी। यदि आपके मन में अभी कोई डाउट्स है, कमेंट्स है तो बेझिझक करें, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। Take care, love you all, जय हिंद, जय भारत। और डियर फ्रेंड्स एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, आप लोग जो कमेंट्स में करते हैं सर सिलेबस क्या रहेगा, तो आप लोगों के जो नोट्स वगैरह हैं तो तैयार हो रहे हैं। सभी एग्जाम के लिए हिंदी के नोट्स तैयार हो चुके हैं। यदि आप खरीदना चाहते हैं तो आप नीचे जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। ओके, आप वहां से ले सकते हैं और अपनी स्टडी तैयार कर लें। और मैं भी इसके ऊपर वीडियो लाने वाला हूं, आपको कैसे क्या तैयारी करनी है, कितना कट ऑफ जाएगा वगैरह वगैरह। ओके, चलिए टेक केयर।